जब इस खुखार बल्लेबाज ने बनाए थे एक गेन पर 17 रन, गेन बाजों को बहरेमी पीपता था दुनिया में एक ऐसा बल्लेबाज है जिसके नाम अंतरास्टी क्रिकेट में एक गेन पर 17 रन बनाने का विश्व रिकोर्ड है दुनिया का कोई भी बल्लेबाज एक गेन पर 17 रन बनाने के बारे में सोच भी नहीं सकता क्योंकि ये एक ऐसा काम है जो लगभग नामुनकिन है लेकिन भारत के पास एक धाकड बल्लेबाज है जिसने इस नामुनकिन काम को मुम्किन कर दिया है अंतरास्टी क्रिकेट में रोही शर्माव क्रिसकेल जैसे विस्पोटक बल्लेबाज पी एक गेन पर 17 रन बनाने का कारनामा किया है यह बल्लेबाज कोई और नहीं बल्कि भारत के विस्पोटक पूर्व ओपनर विरंद्र सहवाग है पूर्वे भारतिय तेज सलामी बल्लेबाच विरिंदर सहवाग ने 13 माश 2004 को कराची में पाकिस्तान के खिलाफ एक दिवसीय मैच में पाकिस्तानी गेनबाच राणा नवित उलहसन ने एक ओवर में 17 रन बनाये थे विरिंदर सहवाग के इस विश्व रिकोर्ड को आज तक दुनिया का कोई भी बल्लेबाच नहीं तोड़ पाया है ये कमार तो रोहित गेल जैसे दिगड़ खिलाडी भी नहीं कर पाए अंतरास्टी क्रिकेट में रोही शर्मा और क्रिस गेल जैसे विस्पोटक बल्लेबाच एक गेन पर 17 रोंड बनाने का कारणामा नहीं कर सके विरेंदर सहवाग की बात करें दोस्तों तो उनकी बल्लेबाची का अंदाच अलग था विरेंदर सहवाग ने 2015 में अंतरास्टी क्रिकेट से सन्यास की गोष्णा की भारत को अभी तक विरेंदर सहवाग जैसा बाश राणा नवीद उलहसन नी विरेंद्र सहवाग को उस ओवर मे लगाता तर तीन गेंदे मारी जिसमें से विरेंद्र सहवाग ने दो चोक्म के लगाये इसके बाद लीगल बॉल पर कोई रन नहीं बना इसके बाद राणा नवीद उलहसन men फिर से दो नो गेंद फेकी जिसमें से विरेंदर सहवाग ने एक चोका लगाया जबकि दूसरी गेंद पर कोई रन नहीं बना इस तरह राणा नवीद उलहसन के उस ओवर में विरेंदर सहवाग ने तीन चोकों से बारा रन और पांच केंदों पर पांच हतिरिक्त रन बनाकर कुछ सत्रा रन बनाएं सहवाग का रिकोर्ड विरेंदर सहवाग ने भारत के लिए 104 टेस्ट मैचों में 49.34 के उसस से 8586 रन बनाएं जिसमें 23 शतक और 32 अर्द शतक शामिल है उनका सर्वसेस्ट स्कोर 319 रा है वीरू ने 251 वंडे मैचों में 15 शतक और 38 अर्द शतक समीट 8273 रन बनाएं इस फॉर्मेट में वीरू का सर्वसेस्ट स्कोर 219 है इसके अलावा वीरू ने 19 टे 20 मैचों में 394 रन बनाएं जिसमें 68 रन का उनका सर्वसेस्ट स्कोर था दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेर करें चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद